देखो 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 देखो।
हाँ, तुम्हारा ही फोटो आगे रहेगा। बाबू देखो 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 देखो, हेलो हेलो, इसको भी अच्छा लग रहा है। तुम्हारी क्लियरिटी कितनी अच्छी फ़ोन में।
Friends, welcome back to my channel. तो कैसे हैं आप सब? I hope कि आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। तो अभी मैं आ गई हूँ अपने किचन में। तो मुझे बनाना है अभी लंच, क्योंकि दोपहर का टाइम हो रहा है और लंच बनाना है। लंच में आज मैं बनाने जा रही हूँ mashroom ki sabji. मुझे mashroom ki sabji बहुत पसंद है, पर्सनली मुझे बहुत अच्छी लगती है mashroom ki sabji. तो आज मैं मटर बिना मटर के ही बनाने जा रही हूँ। आज मैं मटर स्किप कर रही हूँ। और हाँ, पहले मैं ना टमाटर डाल के mashroom बनाती थी, मटर mashroom बनाती थी। तो उसमें जैसे नॉर्मल सब्जियों में टमाटर ऐड करते हैं, मटर पनीर बनाते हैं टमाटर डालते हैं, तो वैसे ही मैं इसमें भी टमाटर डालती थी। बट कुछ टाइम से मैंने टमाटर को स्किप किया तो मुझे ज़्यादा टेस्टी लगने लगा। जो टमाटर डाल के बनाती थी तो मुझे इतना टेस्टी नहीं लगता था जितना कि विदाउट टमाटर लगा। तो अब मैं टमाटर नहीं डालती हूँ, सिर्फ mashroom ही बनाती हूँ, मटर के साथ बनाती हूँ। बट आज मैं मटर को भी स्किप कर रही हूँ। और हाँ, मैं कुकर में ही बनाने जा रही हूँ। तो मैंने अपना कुकर ले लिया है और अब मैं इसमें डालूँगी तेल। तो तेल ले लेंगे। उसके बाद मैं इधर मसाला, जब तक तेल गर्म होगा मैं मसाला पीस लेती हूँ। तो इधर मैंने मसाला ले लिया है और ये मसाला भी पिस गया और हमारा तेल भी इधर गर्म हो गया है। और अब हम इसमें डालेंगे पहले जीरा। सबसे पहले जीरा डालेंगे, फिर उसके बाद मैं डालूँगी प्याज कटे हुए। तो यहाँ पे मैंने तीन मीडियम साइज़ के प्याज काट लिए थे, तो वही डालूँगी। और टमाटर, जैसे कि मुझे टमाटर नहीं डालना है तो मैं टमाटर नहीं डालूँगी। अगर आप टमाटर डाल के बना रहे हैं तो आप प्याज डालिए, फिर म, आ, मसाला पका लीजिए, उसके बाद आपको उस स्टेज पे आपको टमाटर डालनी है। तो यहाँ पे मैंने प्याज डाल देती हूँ और प्याज को थोड़ा सा अच्छे से पका लेंगे। फिर उसके बाद इसमें डालेंगे मसाला। तो यहाँ पे मैंने मसाला डाल दिया है, वो सूट नहीं हो पाया है बट मसाला मैंने डाल लिया है। और अब इसको अच्छे से पकाएंगे जब तक कि ऑयल सेपरेट ना होने लगे तब तक हमें मसाले को अच्छे से पकाना है, धीमी आंच में पकाना है और चला चला के अच्छे से इसे पकाना है। और आ, मैंने मसाले में ना गरम मसाला और मीट मसाला नहीं डाला था, तो अभी मैं यहाँ पे डाल रही हूँ। आप चाहे तो पहले भी जब आप मसाला पीस रहे हैं तब भी डाल सकते हैं या फिर बाद में भी डाल सकते हैं। बस पकाना ही है, इसको अच्छे से पकाना है। आप चाहे तो पहले डालें या फिर आप बाद में डालें। तो मैंने अभी डाला हुआ है और मैं इसको अच्छे से पका लूँगी।
इसको पकाने के बाद फिर इसमें mashroom डालेंगे और mashroom के साथ फिर से हमें चार से पाँच मिनट फिर पकाना है। तो ये मसाला मेरा पक गया है और मैंने यहाँ पे mashroom ऐड कर दिया है। अभी mashroom के साथ इसको अच्छे से चला चला के पकाना है, जिससे कि ये ग्रेवी के सॉरी मसाले के साथ अच्छे से मिक्स हो जाए। Then उसके बाद में हम यहाँ पे पानी ऐड करेंगे। तो अभी हमारा ये पक, अच्छे से पक गया है mashroom मसाले के साथ। तो अभी हम इसमें डालेंगे पानी। तो जितनी ग्रेवी चाहिए हो उतना ही पानी डालें, क्योंकि एक तो मैं कुकर में बना रही हूँ तो कुकर में वैसे भी ज़्यादा पानी नहीं डालना होता है, और दूसरा mashroom में ज़्यादा पानी नहीं लगता है। जितनी आपको ग्रेवी चाहिए हो आप उतना ही पानी डालें। और इसके बाद इधर मैं इसको भी धुल के रख दे रही हूँ और मैं अब आटा लगा लेती हूँ रोटियाँ बनाने के लिए। चावल तो मेरा पहले ही बन गया है। तो ये था मेरा आज का वीडियो। आज मैंने सिर्फ mashroomkisabji की रेसिपी देने के लिए बस इतना ही वीडियो शूट किया था। I hope कि आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन बटन को भी दबा लीजिए।